नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में, एक और नए आइडिया के साथ। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं करूंगा गणपति डेकोरेशन अपने स्टूडियो में। अब पहले मैंने सोचा था कि क्रिकेट स्टेडियम बनाया था उसमें करूंगा, लेकिन अब प्लान थोड़ा सा चेंज हो गया है। जब डेकोरेशन करने के लिए एक बढ़िया सी जगह देखते हैं स्टूडियो में। फ्रेंड्स, पहले मैं सोच रहा था कि जहाँ पे मैं वॉइस ओवर करता ना, यहाँ पे यहाँ पे कर देता हूँ, लेकिन यार एक ये वाली जगह थोड़ी सही नहीं लग रही मुझे। पहले उसके पॉजिटिव सोच रहा था, अब कुछ निगेटिव भी लग गए, क्योंकि इससे बढ़िया भी जगह मुझे मिल रही थी इस वजह से। अब यार एक अलमारी इस साइड है और एक इधर है, नीचे भी कर सकता हूँ, लेकिन गाइस जो फाइनल हुआ है फिर इसी के अंदर हुआ है कि यहीं पे करेंगे, क्योंकि मैंने यहाँ पे भी जो है पहले से गणेश जी रखे हुए हैं और बाकी नीचे तो गाइस हमारा राम मंदिर और कुछ मास्क रखे हुए हैं, ये देखो अब, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपनी डेकोरेशन करना। आज काम यार मेज पे कम होगा, इधर ज़्यादा होगा। Let's go. सबसे पहले तो यार सामान निकालता हूँ यहाँ से, ठीक है। और गंदी भी हो रही है, ऊपर धूल जम रही है, धूल भी साफ कर देंगे। गाइस अपना लेजेंडरी चश्मा, ये कैनवस यार मैंने प्राइम करके रख दिया था, इस पे एक पेंटिंग बनाने की सोच रहा था, लेकिन फिर बनी नहीं, जल्दी बनेगी यार। तो सामान पूरा निकल चुका है, ठीक है। अब इसमें सफाई करूं, क्योंकि मेरे पास कलर पेपर अभी शायद रखे तो होंगे, अगर मिल गए तो कलर पेपर ही ज़्यादा बढ़िया लगेंगे।
चलो तो अब जो भी धूल बैठी हुई थी हमारी दराजों में, उन्हें साफ़ कर लेते हैं किसी भी कपड़े वगैरह से।
गाइस हमारी तीनों दराजे साफ हो गई। अब जैसे कि मैंने बताया था मैं बीच वाले में करूँगा डेकोरेशन, क्योंकि बीच वाले में जो है ना आसान रहेगा, मेरी रेंज में है। और मैं सोच रहा हूँ दीपक भी रखूँगा, तो दीपक जलाने के हिसाब से भी गाइस इस तरीके से अपना सही रहेगा, वरना थोड़ी ऊंचाई पे मुझे सही नहीं लग रहा था, पता नहीं क्यों। और इसीलिए इसी वजह से यही रीज़न है मेरा कि मैं स्टेडियम में डेकोरेशन नहीं कर रहा, क्योंकि स्टेडियम गाइस इसमें देखो फिट नहीं आ रहा बिल्कुल। ये अगर मैंने स्टेडियम में करा तो ये बंद नहीं होगा, ये देखो, ठीक है। और इतना सही भी नहीं लग रहा था यार, इसके लिए एक थोड़ा सा अलग तरीके की जगह चाहिए। चलो तो गाइस अब अपनी डेकोरेशन आगे बढ़ाते हैं। कलर पेपर मुझे मिल गए, ये रहे कलर पेपर हैं ये बहुत सारे। अब गाइस जो बीच वाला है उसमें तो मैं लगा दूंगा पीला वाला। ये ये बेसिकली जो भी आते हैं नहीं गिफ्ट पैक करने के वे वाले पेपर हैं, वरना यार एक से एक मैट मिलती हैं, सब कुछ मिलता है, आपकी मर्जी जो लगाना चाहो।
गाइस मैं तो यही पेपर यूज़ कर रहा हूँ अपने गिफ्ट वाले। और बाकी यार क्या क्या चीज़ें आती हैं मुझे इसका कोई आइडिया नहीं है, बस मेरे पास ये थे, मुझे अच्छे लग रहे थे तो मैं इस वजह से इन्हें यूज़ कर रहा हूँ। और कोई मैट वगैरह वैसे मैंने देखी तो हैं, बाकी पता नहीं है ज़्यादा, तो यही बढ़िया लग रहे थे तो मैंने इन्हें ही जो है ना लगा दिया तीनों दराजों में।
तीनों पे मैंने जो है ना पेपर लगा दिया है, ये देखो ऊपर हरा, इधर पीला, इधर भी हरा, ठीक है।
अब हमारे तीनों हो चुके हैं एकदम रेडी। चलो अब नीचे वाली में सामान रख देते हैं, ऊपर वाली में भी इधर अपनी डेकोरेशन करेंगे। सबसे पहले जैसे कि ये राम मंदिर, एक एक कैमरे वाला बैग रख दूं क्योंकि ये भी ज़रूरी रहता है, हाथ तो हाथ यहीं से निकाल लो रख लो। बाकी यार ये जो दो पेंटिंग है और फोटो हैं ये भी यहीं पे रख दूंगा। गाइस तीन मिलियन व्यूज़ का मास्क है यार, यो पहनना बनता है इसे। तो हमारा सामान सारा रखा जा चुका है। अब जो हमारे गणेश जी हैं ये वाले मेन, इनके लिए सबसे पहले हमें बनाना पड़ेगा एक इनके बैठने का जो है आसन, या तो फिर गाइस एक सिंहासन टाइप का बनाऊंगा कुछ इतना बड़ा सा। देखता हूँ डिज़ाइन किस तरीके का रखेंगे, अपने हिसाब से रखूँगा। और इसमें लगाएंगे यहाँ पे लाइटें, और गाइस जो जो होता चला जाएगा करते चले जाएंगे। चलो सबसे पहले इनके लिए बनाते हैं एक सिंहासन। अब गाइस गणेश जी का अपना सिंहासन बनाने के लिए हमें डिब्बों की ज़रूरत पड़ेगी। मुझे पता है कहाँ पे रखे हैं, कौन से डिब्बे चाहिए, बस वहाँ से लाने हैं। धूप बत्ती के तीन, चलो तीन ले लेते हैं। तो यार तीन डिब्बे बहुत हैं ये।
तो ये जो डिब्बे हैं हमारे सिंहासन का बेस है। अब इन्हें तो तीनों को जो है ना कुछ इस तरीके से चिपका रहा हूँ मैं। अब आपके पास अगर ये नहीं है तो इतना बड़ा डिब्बा कार्डबोर्ड का बना सकते हो। अब इसके ऊपर जो है ना पेपर लगाना है, तो सबसे पहले मैं साइडों में पेपर लगा रहा था। सिंपल गाइस फेविकोल से जैसे चिपकाते हैं ना, पेपर तो आराम से चिपकता है फेविकोल से, तो बस फेविकोल से ही मैंने पहले साइडों में जो है ना इसके पेपर चिपका दिया ताकि कलरिंग में आसानी हो। वैसे टिश्यू पेपर भी लगा के कर सकता कर सकता था, लेकिन यार इस तरीके से और सही रहेगा। तो इस वजह से मैंने दोनों साइडों में पेपर लगा दिया पहले। उसके बाद एक बड़ा पेपर लिया और उसे कुछ इस तरीके से रख के मोड़ के चारों तरफ से कवर करके चिपका दिया। तो सबसे पहले तो पूरा मेज़रमेंट गाइस पूरे एकदम जितने भी किनोर हैं पूरा अच्छे से कर लेना है। उसके बाद फेविकोल लगानी, फेविकोल पूरे पे नहीं लगाने का, बस जो पेपर है ना हमारा उसके किनारे किनारे में लगा दी, बस बहुत है। बाकी यार पेंट कर देंगे, बहुत है बस इतना ही। चलो तो फिर अब इस पेपर को भी अपना जो हमने तीनों डिब्बे थे इन पे चिपका देते हैं। तो अब ये तो गाइस हमारा जो सिंहासन है उसका बेस बना है अभी। अब बनाते हैं और डिज़ाइन वाली चीज़ें। चलो तो इस डिब्बे को साइड में रखते हैं, या फिर रुको रुको डिब्बे को साइड में नहीं, अब हमें चाहिए कोई भी कार्डबोर्ड या तो फिर सनबोर्ड या इस तरीके का टुकड़ा। उसको जो है अपने डिब्बे को या फिर कह लो अपने सिंहासन के बेस को इस तरीके से रख के पीछे के साइड में जो भी डिज़ाइन देना चाह रहे हो वो डिज़ाइन दे सकते हो। तो मैंने तो बस सिंपल सा ही डिज़ाइन रखा है क्योंकि guys simple living high thinking, बस ऐसे ही रख दिया सिंपल, ठीक है। तो सिंपल डिज़ाइन कुछ ऐसा सा। और यार और क्या ही करते बाकी, और फूल फूल पत्ती वाला डिज़ाइन क्ले से बनता जो कि मैंने नहीं बनाया। अब चाहिए हमें बोतल, नहीं यार बोतल के ढक्कन। अब बोतलों के ये जो हमारे कैप्स हैं इनको गाइस इस तरीके से रख के और हमें पेपर की एक ट्यूब बना रहा हूँ। और ये वाला जो पेपर यूज़ कर रहा हूँ आपकी बार थोड़ा मोटा वाला है, जो डिब्बे पे लगाया था वो पतला वाला था, प्रिंट वाला। तो इससे इस तरीके से मैंने कुछ पिलो टाइप बना लिए, ये गोल वाले जो पिलो आते हैं नहीं, क्योंकि ये हम अपने जो बेस है उसके कुछ साइड में रखेंगे और पीछे के साइड में इस तरीके से। तो देख सकते हो हमारा सिंहासन कुछ इस तरीके का लग रहा है, सही लग रहा है। बस यार ये डिज़ाइन लग रहा था मुझे बढ़िया, तो मैंने यही बना दिया। अब करते हैं यार इसमें कलरिंग। कलरिंग के लिए सबसे पहले तो मैंने थोड़ी सी लाइनें वगैरह खींच दी, क्योंकि मैं दो कलर का करूँगा बेस, पहला करूँगा लाल और दूसरा करूँगा हरा। तो ये दो कलरों का मिक्सर है। हरा जो है ना मेरे पास मेटालिक वाला रखा हुआ है बहुत दिन से, तो मैं सोच रहा हूँ कहीं पे कर दूँ, तो यहाँ पे मुझे एकदम सही लग रहा था तो यहीं करूँगा। और बाकी ये जो हमारा पीछे का हिस्सा है इस पर गोल्डन कलर। अब यार गोल्डन कलर एक बारी में नहीं होता है, देख सकते हो पहली बार में मैंने हल्का सा करके रख दिया। उसके बाद अपना जो ये बेस था इसके ऊपर मैंने एक ग्रीन कलर कर दिया और फिर इसके बाद और लेयर चढ़ाई गोल्डन कलर की। और फिर गाइस कलरिंग सूखने में फिर करा फिर सुखाया, तो यार एक घंटा लग गया, वर-, वरना एक ही लेयर में कर देता मैं। अब जितना भी हमारा पेंट वगैरह सब हो चुका है, अब जो भी हमारे पीसेस बने थे उन सबको चिपका लेना है। और कुछ डिज़ाइनिंग वगैरह देना चाहते हो वो भी दे सकते हैं, शीशे भी लगा देते हैं यार छोटे-छोटे, अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं थे तो मैंने नहीं लगाए। तो अब मैंने पिलो वगैरह सब कुछ चिपका के हमारा जो ये सिंहासन है या उस देख सकते हो वो पूरा कुछ इस तरीके का लग रहा था। आगे की साइड में मैंने ये थोड़ा सा रिबन का जो है ना इस तरीके से काट के लगा दिया, ये बढ़िया लग रहे थे।
तो गाइस हमारा सिंहासन बन चुका है गणेश जी का, ये देख सकते हो। तो अब यार ये जो डिज़ाइन है ना, ये मैंने आज से 10-12 साल पहले एक और बनाया था ऐसा ही छोटा सा, तो उसी से लिया है। इस टाइम पे मैं थोड़ा सा टॉपिक से हट चुका हूँ, लेकिन यार ये वाला पार्ट अगर आप देखना चाहते हो तो बहुत मज़ा आएगा, वरना स्किप करके आगे बढ़ जाओ। तो अब मैं दिखाता हूँ एक चीज़, ये देख रहे हो, एंड ये रहा वो वाला सिंहासन यार, अभी भी है मेरे पास। और ये जो कलर मैंने इस पर करा था ना, ये कलर भी मैंने यहीं पर रख दिया था और वो कलर भी सूख चुका है। ये देखो यार, पूरा मेटेलिक ग्रीन कलर था। और मेरे पास उस टाइम पे जो है ना छोटे से गणेश जी थे, तो उनके लिए मैंने पूरा ऐसा सभा बनाई थी। गाइस अगर आपको इंटरेस्ट हो तो निकाल के दिखाऊं हर एक चीज़। और, और जो भगवान जी की जो मूर्ति थी ना, छोटी छोटी मिलती थी मेले में, वो ला के मैंने इन पर रख दी थी। अभी वो यहाँ पे नहीं रखी हुई है किसी कारण की वजह से। ये देख सकते हो गाइस धूल जम गई। ये भी यार बहुत पुराना हो चुका है, ये भी मैंने दब जब ही बनाया था। अभी मैं आपको दिखाता हूँ निकाल के। ये देखो गाइस, इसमें एक गद्दा लगा हुआ है और एक तकिया भी मैंने छोटा सा सिलवाया था, ठीक है। और यहाँ पे गाइस कुछ पैसे रखे हुए हैं माता के। बहुत दिन से क्या हुआ, मैंने जो है ना ये अलमारी खोल ली नहीं थी, खोलता भी तो, तो यार ध्यान नहीं दिया, मतलब बस ऐसे ही चल चल रहा था बस। और इसके नीचे अलग-अलग तस्वीरें गाइस, ये देखो दीवान बेड जैसा रहता है ना। एक और ये निकला गाइस, ये बेन टेन के एलियन है यार रैत। अब मुझे बहुत कमेंट आए थे मेरे जो दूसरा चैनल है आरवी वर्ल्ड, उस पर जब मैं एक्शन फिगर्स बना रहा था बेन टेन की कि भाई रैत बनाओ, तो यार रैत मैंने ऑलरेडी बना लिया था, बस इस वीडियो नहीं डाली थी क्योंकि ये उससे भी पुराना है। तो फ्रेंड्स अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये इतनी पुरानी चीज़ें ऐसी रखी कैसे रहे मैं। तो अब यार बात यह है कि जो चीज़ हमारे घर में जहाँ पर रख दे नहीं वो वहीं रखे रहे, उसे कोई छूतता नहीं है, क्योंकि जगह बहुत सारी है, किसी को कुछ और कहीं रखना रहे तो वो वहाँ रख दे, क्योंकि घर में प्राणी रहने वाले कम हैं, तो इस वजह से। अब जैसे ये पीछे स्टम्प रखे हैं तो इन्हें कोई छूने का नहीं, क्योंकि ये मैंने रखे हैं तो मैं ही उठाऊंगा तभी ये यहाँ से हिलेंगे, चाहे एक साल हो जा दो साल हो जा। ऐसे ही और भी सामान जो भी है मैंने जहाँ रख दिया वो वहीं रखा रहेगा। अब इसमें गणेश जी को रखते हैं, तो अब इस तरीके से सही है। अब गाइस लगानी है हमें इसमें लाइट। लाइट मेरे पास रखी तो है, ये रिंग, ये रिंग यार येलो वाली जो उनसी मैंने अपने चंद्रयान में यूज़ करी थी उसका फोक बनाने के लिए, लेकिन ये पूरा नया बंडल है, ये नया ही लाया हूँ मैं, ये देख सकते हो, ठीक है। फ्रेंड्स अपनी पूरी लाइट मैंने लगा दी। अब थोड़ी सी बची रही थी इतनी सी यार, अब मैंने सोचा उसे क्या ही काटूँ, वैसे इसमें काटने के लिए थोड़ी थोड़ी दूर पे टाँक के दिए हुए हैं, क्योंकि मैंने चंद्रयान में काट के यूज़ करी थी, तो मैंने उसे इस तरीके से नीचे पहुंचा दिया। अपनी बैटरी का सिस्टम भी मैं नीचे ही कर दूंगा, सही रहेगा। अब इसे जलाने के लिए हमें चाहिए बारह वोल्ट। अब बारह वोल्ट के लिए या तो यार जो बारह वोल्ट का बैटरा आता है डायरेक्ट वहाँ से भी ले सक-, ले सकता मैं, वो रखा बैटरा तो वो अभी ले लूँगा। बाकी मेरे पास ये बारह वोल्ट की लिप्पो बैटरी रखी हुई है, इन्हें यूज़ करूँगा। तो फ्रेंड्स लाइटिंग एकदम बढ़िया लग रही है यार, चलती हुई मज़ा आ गया। लेकिन इतना काम तो हो गया, अब इसके आगे क्या करना है मुझे वो सोच रहा था मैं। सोच रहा हूँ यहाँ पे लगा दूँ थोड़ा सा डेकोरेशन, और यार इधर से पीछे की साइड में लगा दूँ कुछ कपड़ा वगैरह, देखते हैं। तो फ्रेंड्स पीछे की साइड में लगाने के लिए मैंने पेपर को जो है ना जिग जैग मोड़ दिया। अब इसे ऐसा करके ये देखो गाइस मोर के पंख, ये वाला डिज़ाइन सही लग रहा है, जैसे कि मोर ने अपने पंख फैलाए हुए हों। तो फ्रेंड्स ठीक है, फिर अपनी जो है डेकोरेशन एकदम बढ़िया चल रही है, ऑलमोस्ट हुई है। अब यार लास्ट चीज़ जो मुझे खाली खाली लग रही थी वो लग रही थी यार एंट्री। एंट्री में कुछ होना चाहिए इस तरफ, तो उसके लिए मैं एंट्री बनाने के लिए जो है मैंने पेपर से काट के देखी थी ट्राई करके। तो गाइस कुछ इस तरीके का डिज़ाइन यो है, इधर लगा देंगे ऐसे, ये देखो, ठीक है, ऐसे ही उस तरफ, तो हमारी एंट्री एकदम बढ़िया लगेगी फिर।
और इसे कलर करेंगे, ऐसे नहीं लगाने के। तो एक तो मैंने काट दी, एक और काट के इसके ऊपर जल्दी से रेड पेंट करते हैं।
और फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है या मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और भी गाइस हमने बहुत सारे क्राफ्ट बनाए हैं, सब चैनल पे मिल जाएंगी वीडियो, वहाँ पे जाके देख सकते हो, या फिर आई बटन में भी लिंक मिल जाएंगी।
फ्रेंड्स तो अपनी एंट्री का मेन डेकोरेशन भी बन गई। अब इसे लगाने के लिए यार मैं टेप से ही लगाऊंगा, इस तरीके से टेप को ऐसा करके ऐसा करके चिपकाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स अपनी डेकोरेशन पूरी हो चुकी है। चलो अब यार लास्ट चीज़ करते हैं, वो है हमारा दीपक जलाते हैं। तो गाइस दीपक मैंने रेडी कर लिया पूरा यहाँ पे, और दीपक ना डायरेक्ट नहीं रख रहा मैं पेपर पे, किसी भी सनबोर्ड पे, नहीं तो कोई चीज़ ले लेना, उसे सबसे पहले रखना है, उसके बाद दीपक जलाएंगे। और दीपक जलाने से पहले सारी लाइटें बंद करेंगे यार। तो अब यार दीपक जलाते हैं, और ये वाला एंगल सही से दिख रहा होगा। चलो तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी? लेकिन हाँ एक बात बोलूँगा कि जब आप दीपक जलाओ ना तो थोड़ा ध्यान से जलाना, क्योंकि सब चीज़ें पेपर की बनी हुई है, तो इस वजह से। तो बाकी यार और कुछ आइडिया वगैरह है तो वो कमेंट में लिख देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, नमस्ते।